बिस्मिल्यारमानी रहीम, असलाम अलेकुम, कैसे आप सब यूवर्स, उमीद है सब अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे आज हम अपने किचन में बना रहे हैं मज़ेदार गज्रेला गज्रेला बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत होगी, वो नोट डाउन कर लेते हैं गाजल ली है मैंने, धाई कप और इसे मैंने धो कर अच्छी तरह से कदुकश कर लिया था और फिर इसको मैंने मेजर किया है, धाई कप चावल लिये हैं मैंने, 3-4 कप और इसे मैंने काफी देर भिगोया हुआ था, तक्रीबर आदा घंटा भिगो दिया था ये हमने क्रीम यूज करनी है इसमें, ये हमें हजबे जरूरत चाहिए होगी वन कप चीनी है, थोड़े से हमें केवड़ा एसंस की जरूरत होगी बदाम लिये हैं मैंने, 2 टेबल स्पून, इसे मैंने मुटा सा क्रश कर लिया है और 4 अदद इलाइची लिये चोटी वाली और इसको मैंने ऐसे पीच लिया है पैन में मैंने 2 किलो दूद लिया है और इसको मैंने अच्छे से बॉयल कर लिया है दूद में बॉयल आरे के बाद अब मैं इसके अंदर छोटी वाली ची डाल रही हूँ और इसके साथ ही मैं इसके अंदर जो चावल आपको बताये थे वो डाल रही हूँ अब इसको हम slow flame पर चावल गलने तक पकाएंगे चावल हमारे गल गए है अब इसके अंदर में गाजर शामिल कर रही हूँ गाजर गल जाएंगी तो फिर हम इसके अंदर चीनी आड़ करेंगे गाजर अब हमारी गल गई है और चावल भी अच्छे से गल गए है अब मैं इसके अंदर जो एक तब चीनी बताएती वो डालके इसको हम अच्छे से स्लो फ्लेम पर पकाएंगे जितना गाड़ा हमने इसको रखना यह पग गया है चीनी भी इसके अच्छे से पग गई है अब इसके अंदर में आधे पिस्ते बदाम जो आपको बताये थे थोड़े से वो मिक्स कर रही हूं और क्वाटर टी स्पून इसके अंदर में यह के पर एसेंस डाल रही हूं और अब इसको हम पांच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर रख दूंगी गज्रेला हमारा अब बिल्कुल रेडियो हो गया है अब यह थोड़ा ठंड़ा हो जाएगा तो हम इसके अंदर क्रीम डाल कर मिक्स करेंगे गज्रेला हमारा ठंड़ा हो गया है इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए और चावल गाजर दोनों हमारे अच्छे से इसमें मैश हो गए अब मैं इसे आपको सर्फ करके दिखाती हूं हमारे मज़ेदार गज्रेले की फाइनल लुक आपके सामने है आपको मेरी रसीपी पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा शुक्रिया